तो हेलो दोस्तों welcome back to our channel critics anime nation. तो आज हम हमारे एक्सप्लेनेशन में करने वाले हैं Boruto एपिसोड नंबर 16 का हिंदी एक्सप्लेनेशन। तो चलो, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दो और स्टार्ट करते हैं आज का एक्सप्लेनेशन। यहाँ पर जो इनकी एग्जामिनेशन टेस्ट होती रहती है, उसमें डेंकी का नंबर आता है, पर डेंकी को कुछ नहीं आता, उसको तो वॉल क्लाइंबिंग भी नहीं आती, इसीलिए वो नाराज़ होता है। पर Boruto जो उसका दोस्त होता है और उसके बाकी साथी उसको हेल्प करते हैं कि तुम ऐसे चढ़ सकते हो। पर जब डेंकी ट्राई करता है तो वो बार बार नीचे गिरता है और कहता है नहीं, मुझसे नहीं होगा, और फिर यहाँ पर डेंकी रोने लगता है। फिर शिकाडाई उससे कहता है रो मत, कुछ नहीं होता। फिर डेंकी कहता है नहीं, मुझसे सच में नहीं होगा। और फिर यहाँ पर शिनो सेंसे बच्चों को ढूंढते रहते हैं, पर वो यहाँ पर प्रैक्टिस करते रहते हैं। डेंकी कहता है नहीं, मैं तो गिरने वाला हूँ, और फिर वो वापस से नीचे आ जाता है और कहता है कि नहीं, मैं नहीं कर सकता। फिर पीछे से उसको मेडल पकड़ लेता है और कहता है कि डेंकी तुम टेंशन मत लो, मैं हूँ ना, मुझे ये सब बहुत अच्छी तरीके से आता है और मैं तुम्हें सिखा सकता हूँ। और फिर डेंकी कहता है ओ ऐसा क्या, ठीक है। और फिर बाद में हम देखते हैं कि डेंकी और मेडल यहाँ पर ऊपर पहाड़ पर चढ़ने की प्रैक्टिस करते हैं और मेडल कहता है मैं भी अपनी स्ट्रेंथ को थोड़ा सा तेज़ बनाऊंगा। और यहाँ पर डेंकी का पैर फिसल जाता है और उसके हाथ भी छूट जाते हैं और वो नीचे गिरता है। और पर वो चिल्लाते चिल्लाते जब नीचे गिरने लगता है तब उसे कोई पकड़ लेता है। वो होते हैं रॉकली, वो रॉकली होता है। और फिर डेंकी से वो कहता है ए बच्चे, क्या तुम गिर गए थे? और फिर उसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पर रॉकली का बेटा जो मेडल होता है वो भी नीचे आता है। और फिर इन दोनों को देखकर डेंकी कुछ घबरा जाता है। और फिर जो रॉकली होता है वो डेंकी को ठीक से पकड़ लेता है और कहता है कि तुम, तुम में मुझे वो कला दिख रही है, पर उसके लिए तुम्हें कुछ चाहिए, और वो उसको गले लगा लेता है। यहाँ पर जो इवाबे होता है वो किसी टेस्ट में फ़ेल होता है, जिसके कारण वो सोचता है कि अभी मुझे पढ़ाई करनी पड़ेगी। यहाँ पर डेंकी को ये दोनों एक ड्रेस देते हैं, जिसके कारण वो कहते हैं कि तुम अच्छे लड़ोगे। यहाँ पर इवाबे टेस्ट में फ़ेल हो जाता है और यहाँ पर डेंकी प्रैक्टिस करते रहता है, जिसमें कि वो थोड़ा सा तो भी चढ़ना सीख जाता है। यहाँ पर इवाबे कहता है कि हे, तुम मेरे बिना प्रैक्टिस कर रहे थे, तो डेंकी कहता है नहीं। तो इवाबे कहता है देखो कुछ ऐसे तरह से चढ़ा जाता है, समझे डेंकी, आ जाओ। और फिर डेंकी भी कहता है कि ओके ओके, मैं भी चढ़ूंगा। और फिर वो पीछे जाता है और आगे भागते भागते आने के बाद थोड़ा सा ऊपर चढ़ता है और फिर बैक फ्लिप खा लेता है और फिर वापस से ज़मीन पर उतरता है और कहता है कि
देखा इवाबे, मैं क्या ठीक तरह से चढ़ा, अब देखो मैं अगली बार भी इससे भी तेज़ चढ़ूंगा। और फिर शाम होती है और इवाबे और डेंकी बात करते रहते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि ये जो डेंकी होता है वो कहता है कि अब मैं एक अच्छा शिनोबी बनूंगा। और फिर बाद में यहाँ पर अगली टेस्ट के लिए जो इवाबे होता है वो अपने फिजिक्स के टेस्ट के लिए लर्न करता रहता है। और फिर डेंकी उससे कहता है हाँ और ठीक तरह से करो, ये तुम्हें और अच्छी तरह से समझ में आएगा। और फिर हम देखते हैं यहाँ पर कि इवाबे और डेंकी यहाँ पर दीवार पर चढ़ने की प्रैक्टिस करते हैं। फिर Boruto इनके लिए कुछ तीखे बर्गर्स लाता है और कहता है कि ये नया एडिशन है, खा के देखो, मार्केट में नए आए हैं। और फिर सब साथ में बैठते हैं और फिर Boruto कहता है कि मैंने इन्हें तुम्हारे लिए सबके लिए लाया है, खा के देखो। और फिर सब कहते हैं कि थैंक यू Boruto. और फिर उसके बाद सब एक एक बाइट लेते हैं और फिर हम देखते हैं कि सबके चेहरे अलग ही हो जाते हैं और उन सबके मुंह से आग निकलती है सिवाय मित्सुकी के। और फिर सब कहते हैं कि हे, ये कैसा लाया तुमने, इतना तीखा। और फिर Boruto कहता है कि क्या सच में तीखा है, ये तो नया था, मैंने अभी अभी फ़िलहाल लाया है, रुको मैं खा के देखता हूँ। और फिर Boruto एक बाइट चखता है और उसके बाद उसके मुँह से भी आग निकलने लगती है। और फिर वो कहता है अरे बाप रे। और फिर यहाँ पर हम देखते हैं कि एक सिटी में एक बिल्डिंग में आग लग जाती है। फिर यहाँ पर इवाबे देखता है और इवाबे ऊपर चढ़ जाता है और इस बिल्डिंग में घुस जाता है और कहता है कि बच्चों रुको, मैं तुम्हें बचा लूँगा। उसके बाद हम देखते हैं कि यह बच्चे रोते रहते हैं। फिर यहाँ पर डेंकी आता है और कहता है कि नहीं इवाबे ज़रा ध्यान से, पता नहीं वो क्या कर रहा होगा। यहाँ पर Boruto बड़ी परेशानी में होता है कि अरे इवाबे और डेंकी आए क्यों नहीं, वो फिलहाल आ रहे क्यों नहीं है, पता नहीं कहाँ पे अटक गए हैं, एक्टिविटी स्टार्ट होने वाली है। फिर उससे इनोजिन कहता है कि शायद तुम्हारे बर्गर के कारण उनका पेट दुख रहा होगा। और फिर Boruto की हालत कुछ ऐसी हो जाती है और कहते हैं कि क्या सच में नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता। और फिर यहाँ पर शिकामारू का बेटा शिकाडाई भी कहता है कि हाँ मेरे पेट में भी कल से कुछ गुड़गुड़ हो रही है Boruto. और फिर Boruto कहता है कि सच में कुछ ऐसा हुआ होगा, मतलब क्या उनकी एक्टिविटी न देने का कारण मैं हूँ, ऐसा नहीं हो सकता, ये सब मेरे पे नहीं आ सकता। और फिर बाद में हम देखते हैं कि अगले सीन में यहाँ पर जो इवाबे होता है वो इन बच्चों को उठाकर ले जा रहा होता है और कहता है कि चलो बच्चों सीढ़ियों से नीचे उतरो, मैं तुम्हें किसी भी हालत में बचा के रहूँगा। और पर सीढ़ियों के नीचे आग होती है, इसलिए वो कहता है कि अर्थ स्टाइल मडवॉल जुत्सु, और फिर यहाँ पर वो मडवॉल बना लेता है जिसके कारण उनके तरफ आग नहीं आती और कहता है कि हमें ऊपर से ही कुछ जुगाड़ करना होगा। और फिर वो वापस से ऊपर जाते हैं और यहाँ पर आता है हमारा डेंकी जो कि अलग ही अंदाज में होता है।
Oh my God!
और वो कहता है कि मैं तुम्हें बचा के रहूँगा इवाबे, मैं तुम्हारे साथ देने आ रहा हूँ। और वो बिल्डिंग में चढ़ जाता है और कहता है कि अरे यहाँ पर तो बहुत सी उजाला है, अब क्या करूँ, मुझे तो कुछ दिख नहीं रहा इस गर्मी के कारण। और फिर वो कहता है क्या इवाबे ठीक होगा या नहीं, मुझे जाकर देखना होगा, मुझे वो ट्रेनिंग याद है जो मुझे रॉकली और मेडल ने दी थी, अब मैं जाऊँगा और उन बच्चों को बचाऊंगा। और वो एकदम ऊपर के फ्लोर पे पहुँच जाता है इन बच्चों के पास। और फिर यहाँ पर हम देखते हैं कि इवाबे कहता है कि ए क्यों आए हो तुम, जाओ यहाँ से, मुझे तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है। और ये कहने के बाद वो एक स्विच दबा देता है जो कि ऑफ था, और वो स्विच होता है स्प्रिंकलर्स का, और जिसमें कि से पानी निकलने लगता है और सारी आग बुझ जाती है। और धीरे धीरे करके सारी आग बुझने के बाद जो डेंकी होता है वो इवाबे से कहता है कि मुझे तुम्हारी फ़िक्र थी इवाबे। और फिर इवाबे कहता है हाँ सच में, और फिर यहाँ पर हम देखते हैं कि सबकी एक्टिविटी टेस्ट हो जाती है, पर बाकी बच्चे नहीं आते, पर आखिर में वो आते ही है। और फिर ये होने के बाद उनको ऑफिस में बुलाया जाता है और फिर शिनो सेंसेई उनसे पूछते हैं कि तुम इतने लेट क्यों आए थे, हाँ बताओ, बोलो क्या हुआ था। फिर ये कहते हैं कि हमें माफ़ कर देना, हमसे थोड़ी भूल हो गई थी, अगले साल हम ट्राई करेंगे। और फिर यहाँ पर सब बच्चे उनको शाबाश देते हैं कि वाह तुमने कितना अच्छा काम किया है, तुमने लोगों को बचाया, तुम तो सच में बहादुर हो।
इसी के साथ आज का हमारा एक्सप्लेनेशन यही ख़त्म होता है। तो मिलेंगे गाइज अगले एपिसोड में। तो आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाना, क्योंकि कई लोग तो भूल जाते हैं। तो गाइज मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए बाय।